जी हाँ साथियों, नीतू, गोपी, सालमा, सूरज और प्रेमचंद, इन साथियों का कहना यह है कि मुझे समझा दीजिए कि वन आखिर होता क्या है। तो साथियों घबराइए मत, आपसे ये चीज़ें पूछा जा सकता है कि वन क्या है, vanseaapkyasamjhtehain, van का मतलब क्या होता है, वन का परिभाषा क्या होता है, van kise kahte hain, तो ये सब चीज़ें आपसे पूछा जा सकता है। तो ये सब का मतलब सेम ही होता है, कुछ भी पूछ दिया जाए आपको जवाब वही देना है जो मैं आज के इस video में आपको बताने वाला हूं। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, तो यहाँ पर आसानी से आपको दिख रहा है वन, वन जिसे और हम हिंदी में कह सकते हैं जंगल, ठीक है, और जंगल ना कह करके और हम कह सकते हैं upvan, और upvan ना कह करके हम कह सकते हैं बाग, ठीक है, और इसे इंग्लिश में हम कहते हैं forest. यहाँ पर देख सकते हैं मैंने लिख रखा है forest, ठीक है। तो आइए अब हम समझते हैं वन की परिभाषा। ओके, तो इजी वे में मैंने लिख क्या रखा है वन, और यहाँ पर आप देख सकते हैं वन का जो परिभाषा है वो बहुत ही आसानी से मैंने लिख रखा है। वो क्या है, तो यहाँ पर देखिए, वह क्षेत्र, वह क्षेत्र कहने का मतलब यह है कि वह जगह या कह सकते हैं वह स्थान जिसमें विभिन्न प्रकार के पादप उगे होते हैं। जी हाँ साथियों, जिनमें विभिन्न प्रकार के पादप उगे होते हैं, मतलब यह कि बहुत सारे वहां पर पेड़ होंगे। जी हाँ, बहुत सारे पेड़ होंगे, तो वही आपको क्या कहलाता है, वन कहलाता है। क्या आपको वन समझ आया? बस ये चीज़ें ख्याल रखनी है कि जहां पर बहुत सारे पादप क्या होंगे, उगे होंगे, तो वही आपका वन कहलाता है, ठीक है। तथा भिन्न भिन्न प्रकार के जानवर तथा पंछियों का वास होता है। मतलब ये कि हमारा जो जंगल होता है ना, वो विभिन्न विभिन्न प्रकार के जानवरों तथा पंछियों का क्या होता है, वास होता है। वास कहने का मतलब ये कि घर होता है, मकान होता है। ओके, तो यहाँ पर इजीली आप समझ गए होंगे, यही आपका क्या कहलाता है, वन कहलाता है। तो वन का परिभाषा आपको क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो आप इजी वे में ये लिख दीजिएगा कि वह क्षेत्र जहां पर बहुत सारे पादप उगे होते हैं और वो क्या होता है, जानवरों तथा पंछियों का घर होता है, ठीक है। तो यही आपका क्या कहलाता है, वन कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पर इजीली आप समझ गए होंगे। तो आइए अब हम समझाते हैं कि वन में कौन-कौन से जानवर रहते हैं। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर इजीली लिख रखा है, वो क्या है, तो बहुत ही आसानी से मैंने लिख रखा है। देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पर लिखा हुआ है शेर और चीता, बाघ, भालू, भेड़िया, सियार, तेंदुआ, ये सब क्या है, ये आपको जंगल में रहने वाले जानवर हैं। और पंछी का अगर हम बात करें तो कोयल, तोता, आप देख सकते हैं मोर, ये सब कहाँ रहते हैं, तो हमारे जंगल में ही रहते हैं। तो आप इजी वे में समझ गए होंगे। तो आइए अब वन में क्या-क्या चीज़ें पेड़ होते हैं उपस्थित, वो यहाँ पर देख सकते हैं। क्या-क्या है, तो बबूल है, अंगूर है, बेल है, जूट है, पटसन है, नीम है, चंदन है, अशोक है, शीशम है, सागवान है और सागौन है, बरगद है और खजूर है।
तो ये सब काफ़ी चीज़ें हैं जो हमारे जंगल में उपस्थित होते हैं। तो आपको बिल्कुल ही आसानी से समझ आ गया होगा। और भी बहुत सारे चीज़ पेड़ वहाँ पर उपस्थित होते हैं, तो आपको बिल्कुल घबराना नहीं है। तो आपको वन समझ में आया कि नहीं आया? जी हाँ, बिल्कुल आ गया होगा। तो वन का परिभाषा आप ये चीज़ें लिख दीजिएगा, आपको फुल व फुल नंबर मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट दिन और नेक्स्ट video के साथ। तब तक के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो bye bye, take care, best of luck, बने रहिए और जुड़े रहिए।